Hello everyone, I welcome you all to Guru Manthwa Classes. आज हम Roman numerals देखने वाले हैं कि हम Roman numerals को याद कैसे करें और कुछ इसके shortcut tricks भी देखेंगे जिसके आप बड़े-बड़े numbers को easily Roman numbers में convert कर सकते हो और हम इसमें basically 1000 तक के numbers पे focus करेंगे 1 to 1000 सबसे पहले आपके सामने एक screen है जिसको आप देख सकते हों जिसमें Roman numbers दिया हुआ है starting from 1 to 3000 पर आप basically 1000 तक confined रहना क्योंकि I don't think 1000 के बाद इतना useful होता है but still we will see what all numbers we have to see today so starting from 1,2,3,4,5 से लेके 3000 तक अब इन numbers को सबसे पहले हम याद कैसे करें यह सबसे बड़ी problem होती है कि इन numbers को हम याद कैसे करें दूसरी बड़ी problem यह होती है कि अगर कोई numbers haphazard manner में arranged है जैसे मान लो कोई number है 1486 तो हम confused हो जाते हैं कि हम numbers को Roman numbers में लिखे कैसे क्योंकि 1,2,100 तक तो numbers लिखना काफी असान होता है या 1,2,50 तक आप ले लो तो काफी असान होता है बट जब हम 1000, 2000, 3000 तक चले जाते हैं तो वहाँ पे हम इन numbers को कैसे solve करें तो सबसे पहले कुछ Roman numerals के बारे में हम जान लेते हैं कि यह एक ancient method था numerical method था जो कि Rome में use किया जाता था और आज हम इसको अलग-अलग methods में use करते हैं कुछ steps अब हम शुरू करेंगे जिससे हम in Roman numerals को quickly learn कर लें So let's start सबसे पहला step है सबसे पहला step है कि आपको पता होना चाहिए कि 1, 5, 10, 50, 100, 500 और 1000 को किन numbers से हम denote करते हैं तो आप ऐसे याद रखो यह 1 है, यह 5 है, यह X है 10 is X, 50 is L, C is 100, D is 500, M is 1000 तो अब आप इसको learn कैसे करोगे भूल जाओगे अभी तो थोड़े देर के बाद ही तो इसको learn ऐसे करेंगे हम एक mnemonics मैंने बनाया है जिससे आप इसको learn कर सकते हो My dear cat loves extra vitamins intensely तो my dear cat loves extra vitamins intensely तो यह मैंने सबसे largest से सबसे smallest number में इसको arrange किया है आप इस mnemonics को याद रखना और इनके जो first letters है इनको भी याद रखना My dear cat loves extra vitamins intensely अब आप वापस से number देखो यह देखो M stands for thousand My dear में M जो है वो stands for thousand Dear में जो D है वो stands for five hundred thousand five hundred Then cat C stands for hundred उसके बाद L loves L is 50 X is 10 V is 5 And I is 1 तो यह चीज़ आप याद रखोगे I hope आपको इसमें कोई problem नहीं होगी I is for intensely जसको हम 1 से denote करते हैं V is for 5 जसको हम vitamins से denote करेंगे X is for 10 L is for 50 C is for 100 D is for 500 And M is for thousand तो यह आपको याद होना चाहिए यह चीज़े तो आपको याद होनी ही चाहिए यह आपका step 2 है अब देखते हैं step 3 में कैसे काम अगरते हैं अब जितने भी once वाले digit है Once वाले जितने भी number है Once में कौनकों से number आते हैं 1,2,3,4,5,6,7,8,9 यह सारे once वाले number है तो इनको क्या करते हैं हम एक जगा पर याद कर लेते हैं कैसे 1 हम ऐसे लिखते हैं एक डंडी फिर 2 दो डंडी 3 तीन डंडी 4 इसको ऐसे लिखते हैं इसको कैसे लिख रहा है जो 5 था आपको याद होगा वो V था तो बड़े number के ठीक left hand side पे अगर कोई number होता है तो उस बड़े वाले number से हम उसको subtract कर देते हैं तो आप यह देखो V तो 5 था यहाँ पे भी देख रहो V क्या था 5 था उसमें से अगर यह 1 यह वाला 1 अगर आप left hand side पे लिखते हो तो यानि कि हमें subtraction करना है और अगर इसी बड़े number के आगे आप कोई numeral लिखते है Roman numeral इसका मतलब है right hand side में लिखने का मतलब है आप इसको add करते हैं तो यहाँ पे left hand side लिखा हुआ है यानि कि 5 में से मुझे 1 को minus करना है तो मेरा number होगा 4 फिर 5 हमने देखा था 6 कैसे देखेंगे यह देखो अभी आपको मैंने समझाया था कि जो V है वो 5 है तो उसके right hand side में अगर हम कोई number लिखते हैं that means हमें add करना है तो 5 plus 1 क्या होता है 6 होता है तो यह हमारा number होगा again यहाँ पे V के साथ 2 तो दो lines है है ना यानि कि यह right hand side पे है तो हमें इसको क्या करना होगा add करना होगा तो 5 के साथ 2 अगर lines को add करते हैं तो क्या बनेगा 7 बनेगा easy फिर 5 के साथ 3 lines को add करेंगे तो 8 बनेगा 5 plus 3 is 8 अब यहाँ देखो X का मतलब तो हमने 10 पढ़ा था कि X जो है वो 10 है अब इस 10 के left hand side पे 1 है इसको तो 1 ही कहते है ना तो 10 के left hand side पे 1 है यानि कि आपको 10 से 1 को subtract करना होगा तो वो जो number आएगा उसको कहते है 9 यहाँ तक आपको clear है अब उसके बाद 1s वाले number हमने सारे याद कर लिये अब हम 10s वाले number याद करेंगे तो 10s वाले number कौन-कौन से होता है 10 होता है 20 होता है 30 40, 50, 60 70, 80 और 90 यह सारे number आपके 10s वाले number है जो कि 10s place में आते हैं तो अब इनको याद कैसे करें अब आपको पता है यहाँ तक तो 10 जो होता है वह x होता है तो दो बार अगर हम x लिख देते हैं तो आपको पता है न कि बड़े वाले number के साथ अगर right hand side में कोई number होगा तो वह add होता है तो दो बार अगर हम इस number को लिखते है तो 20 मिल जाता है हमें तीन बार x को अगर हम लिखते हैं तो 30 40 मिल जाता है हमें अब यहां पर problem कहा पर आती है 40 को याद करने में 40 को कैसे याद करो गया L को आपको पता होना चाहिए कि यह 50 होता है loves था ना my dear cat loves तो L क्या था वहां पर 50 था तो 50 के 50 के आगे अगर में 10 left hand side पर लगा दू तो आपको पता है ना left hand side के number minus होता है यानि कि number के आएगा आपके पस 40 आएगा easy और L आपको पता है कि यह 50 है फिर L के अगर आगे में 10 लगा दू तो पता आपको right hand side में अगर मेरा numeral है तो मुझे add करना है तो यह number 60 बन गया दो बार अगर लगा दू तो यह 70 बन जाएगा तीन बार अगर लगा दू तो यह 80 बन जाएगा अब problem कहाएगी 90 को याद करने में तो आपको पता होना चाहिए कि 100 जो होता है वो C होता है 100 क्या होता है C होता है अब मैं इस 100 के आगे 10 लगा दू left hand side में तो आपको पता है subtract करना होगा 100 से 100 से किसको subtract करना होगा 10 को subtract करना होगा यानि कि आपका number क्या हो गया 90 तो problem कहा कहाँ भी होगी आपको प्रॉब्लेम होगी एक तो 40 में और एक 90 में तो 40 और 90 को कैसे याद करें तो आपको याद रखना चाहिए 40 के बाद 50 आता है तो 50 किस नंबर से डिनोट होता है और 90 के बाद 100 आता है तो 100 किस नंबर से डिनोट होता है बस इतना से याद रखना है आपको ठीक है? तो यह तो 10s वाले सारे नंबर हमने याद कर लिए अब आजाते हैं 100s वाले नंबर पे 100s वाले नंबर पे आपको पता है कि C क्या है C is 100 यतना तो याद हो नहीं चीए My dear cat वाले में C क्या था C was 100 तो अगर दो बार आप C, C लिख देते हो तो उसका मतलब क्या होगा C के साथ राइट हैंड साइड पे आप एक और C लिख देते हो तो राइट हैंड साइड का मतलब क्या होता है प्लस होता है तो C plus C 200 तीन बार C लिख दिया तो 300 अब यहाँ पे फिर आजाओ C D, C D क्या है D क्या है आपका D is 500 आपने इस स्लाइड में देखा था My dear cat loves extra vitamin तो यह जो D था यह क्या था यह तो 500 ही था जिसको आपने learn किया था तो आपको पता है कि D भी जो है वो 500 है तो जब इस D के left hand side पे अगर मैं एक C लगा देती हूँ तो इसका मतलब क्या होता है left hand side यानी minus D मेरा 500 500 में से 100 अगर minus हो जाता है तो यह 400 हो जाता है I hope आपको यह चीज clear हो रही है बिल्कुल ध्यान से सुनना फिर D आपको पता है कि यह 500 है फिर D के आगे right hand side में अगर मैं C लगा दू तो आपको पता है plus हो जाएगा यह तो यह क्या बन जाएगा यह 600 बन जाएगा D के आगे 2C लगा दू तो यह क्या बन जाएगा 500, 600, 700 3C अगर लगा दू तो यह 800 बन जाएगा अब आपको पता है कि 1000 क्या होता है 1000 तो M होता है न 1000 M होता है न यह देखो अभी आपने learn किया था My पता है कि 90, 90 कैसे लिखेंगे, 900 अब हम कैसे लिखेंगे, 1000 में से left hand side का 100 minus कर देंगे, तो 900 ही तो आएगा न, तो CM is 900, ये tricks आपको बिलकुल अच्छे से समझनी होगी, क्योंकि कोई भी बड़ा number तब ही आप solve कर सकते हो, उसके बाद, अब you know that you can't have more than 3 numbers in the same symbol in a row, अब 3 से जादा symbols न, आपके एक रो में होई नहीं सकते हैं, मानलो आप 30 लिख रहे हो, तो X, X, X लिख रहे हो, या कोई भी और number या आप 2 ही लिख रहे हो, चलो, तो 2 लिख रहे हो, तो कैसे लिखोगे, 1 और 1, तो ये 2 lines बनाओगे, तो 3 से जादा numerals होई नहीं सकते एक line में ये बात आप ध्यान में रखना, तो कभी भी अगर आपको लगे, कि 40 मुझे लिखना है, तो 40 आप X, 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 X लिख दो, ये ये गलत हो जाएगा, क्यों गलत हो जाएगा, क्यों गलत हो जाएगा, क्योंकि ये बात आपको ध्यान में रखना है, कि 4 तो कभी होई नहीं सकता है यह आपने एक, दो, तीन, चार लिख दिया न, यह ऐसा कभी नहीं हो सकता, हमेशा तीन ही होगा, तब आपको पता लग जाएगा कि आप गलत लिख रहे हो, तो आपके ध्यान में वो चीज आ जाएगी, तो कैसे आप 40 लिखोगे, अभी मैंने आपको बताया कि 40 हम कैसे लिख लारजर वैल्यू के बाद जब हम लिखते हैं, तो एक बड़ा नंबर मिलता है, लेकिन अगर हम उसके पहले ही लिख देंगे उसको, तो हमें एक स्मॉलर नंबर देगा, जैसे मैंने आपको बताया था, मैंने आपको क्या बताया था, कि जो डी है, डी सपोस करो 500 है, डी त इस साइड अगर लगा दिया, तो यह माइनस कर देगा, इस साइड अगर लगा दिया, तो यह पलस कर देगा, I hope clear है, अब जैसे कि माझनरो आपको एक लार्जर वैल्यू चाहिए, तो आपको 10 में एक और अगर आप लाहिन लगाते हों, तो आपको 11 मिल जाता है, माझनरो आपको 1150 लिखना है, तो अब यह देखकर कि आप confused हो जाओ कि 1150 है, तो आपको उसके लिए पता होना चाहिए कि 1000 की value क्या होती है, सबसे पहले आप 1000 को, कैसे number को divide करते हो आप, 1000 plus 100 plus 50, ऐसे ही करते हो ना, इस number को आप ऐसे ही तो करते हो ना, तो इस number को जब आप ऐसे करते हो, मतलब पूरा segregate जब आप इस number को करते हो, 1150 को, तो 1000 क्या होगा, 1000 आपको मैंने बताया था, क्या होता है 1000, आप मुझे comment section में बताओ, 1000 M होता है, फिर 100 क्या होता है, 100 C होता है, और 50 क्या होता है, L होता है, एक बार में 3 से जादा numeral हो नहीं स अब मानलो कि, छोटे number में आपको बताया कि, अगर इस side लिख दोगे, left hand side में छोटे number लिख दोगे, तो बड़े वाले number से आप minus कर सकते हो, अगर right hand side में लिख दोगे, तो आप add कर सकते हो, मानलो मुझे 4 लिखना है, तो 4 आप कैसे लिखोगे, आपको पता है 5 क्या होता ह है, अब आप 4 क्या करोगे, कि 4 को 1, 2, 3, 4, 4 डंडियों के साथ शोग कर दोगे, तो ऐसा नहीं करना है, आपको पता है कि 4 तो होई नहीं सकते एक बार में, एक बार में 3 हो सकते हैं, तो 3 हम इसको कैसे लिखे आए, हमें पता है 5 को V लिखते हैं, उसके अगर left hand side में, अगर में एक डंडी जोड़ दूँ, एक line बना दूँ, तो यह minus कर देगा, तो 5 में से 1 minus कर देंगे, तो 4 आजाएगा, I hope आपको clear यह चीज, उसके बाद 900, 900 को आप क्या करोगे, 900 को भी फिर आप again 4 वाले number से denote कर दोगे, तो ऐसा नहीं कर सकते हैं, हमें 1000 से 100 को minus करना होगा, तो 1000 क्या होता है, 1000 is M, और उसमें 100 क्या होगा, C होगा, तो आप इसके left hand side में लिख दोगे, तो 900 आ जाएगा, यह बहुत easy से trick है, आप बार बार इसको solve करोगे तो आपको बहुत आसान होगा, अब मान लो आपके पास एक number है, 2987, 2987, अब कैसे लिखोगे, 2987 को आसे करेंगे, बड़ा number है न, क्योंकि जो first, मैं आपको बताते हूं कैसे करेंगे, सबसे पहले 2987 को हम कैसे segregate करेंगे, आपने 1000 तक ही पढ़ा है, आपको 1000 तक ही पता है, कि कैसे लिखते हैं हम, तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसको 1000 लिखेंगे, फिर एक और 1000 लिखेंगे, तो हम क्या लिखेंगे, फिर 7 लिखेंगे, इस नंबर को ऐसे segregate करेंगे, अब आपको 1000 पता है क्या होता है, 1000 क्या होता है, M होता है, दोनों जगे, M, M लिख दिया आपने, 900 क्या होगा, 1000 minus 100, तो 1000 minus 100 क्या होता है, CM ही तो होता है, M से C को minus कर दिया, 80 क्या होगा, 80 again क्या होगा, सबसे पहले है आप लिखोगे L यानि 50, 60, 70, 80 ऐसे लिखोगे आप, फिर 7 आप कैसे लिखोगे, 7 आप ऐसे लिखोगे, तो आपका क्या नंबर बन गया total, M, M, C, M, L, X, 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 V, 1, 1, यह ऐसा बन गया आपका नंबर, यह बड़े नंबर को हम ऐसे denote करते हैं, तो कोई भी नंब पर अब आ जाए, I hope कि आप इसको solve कर लेंगे, अब आप कोई भी random numbers उठाओ, जैसे 1, 8, 3, 7, 2, 9, 4, 5, 8, 7, 6, 6, 7, 4, 10,000, आप ऐसे ऐसे numbers को Roman numeral में, अब आप convert करके, खुद चेक करो की answer आपका क्या आता है, so with this we come to the end of this lecture, I'll see you all in the next lecture, for more tutorials please subscribe to Guru Mantra channel, thank you and all the best